जब भी हम लोग देश की राजनीति की बात करते हैं तो एक नाम काफी चर्चा में रहता है, वो है शिवराज सिंह चौहान। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे और मध्य प्रदेश में इन्हें मामा कहकर पुकारते हैं लोग और बड़े चर्चाओं में भी रहते हैं। तो आज हम लोग इनकी कहानी देखेंगे, इनके बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देखेंगे। कुछ और पिक्चर देख लीजिए आप लोग। ये आप देखिए इनका परिवार यानी कि पत्नी है, ये आप देखिए इनके दोनों बेटे हैं और इनकी पत्नी है। एक बार आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए। देखिए ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप लोगों को ये मध्य प्रदेश देखने को मिल रहा है। और मध्य प्रदेश को मध्य प्रदेश नाम किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, देश के पहले प्रधानमंत्री ने। और इसे हृदय प्रदेश भी कहते हैं, टाइगर स्टेट भी कहते हैं, सोया स्टेट भी कहते हैं, नदियों का मायका भी कहते हैं। इसकी सेवा सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। एक नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में अभी वर्तमान में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं। और मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तो अगर हम लोग शिवराज सिंह चौहान के जन्म की बात करें तो 5 मार्च उन्नीस सौ उनसठ को मध्य प्रदेश के सीहोर जिले के नर्मदा नदी के तट पर बसे एक छोटे से गांव जैत में हुआ था। उनके पिता का नाम प्रेमसिंह चौहान और माता का नाम सुंदरबाई। और उनके पिता पेशे से एक किसान थे और 6 मई उन्नीस सौ बानवे को उनकी शादी साधना के साथ हुई। और उनके दो बेटे हैं, एक का नाम कार्तिकेय है चौहान और दूसरे का नाम कुणाल चौहान है। शिवराज सिंह चौहान हिंदू हैं और वह जाति से किरदार हैं, राजपूत हैं। एक बात आप लोगों को बताऊं ना कि जब भी हमारे देश में किसी भी व्यक्ति के बारे में बात करते हैं तो उसकी जाति और उसका धर्म पहले देखा जाता है। शिक्षा की अगर हम लोग बात करें तो शिवराज सिंह चौहान की प्रारंभिक शिक्षा अपने गांव में ही हुई। उसके बाद वह आगे की पढ़ाई के लिए भोपाल चले गए। उन्नीस सौ तिरासी में उन्होंने भोपाल के बरकतुल्ला विश्वविद्यालय से दर्शन शास्त्र में स्नातकोत्तर की उपाधि प्राप्त की और वह भी स्वर्ण पदक के साथ गोल्ड मेडलिस्ट रहे हैं। शिवराज सिंह चौहान के मध्य मध्यवर्गीय किसान परिवार से आते हैं और उनका आरंभिक जीवन गांव देहात के माहौल में गुजरा। किशोर अवस्था से ही वह लोगों की आवाज बन गए थे। युवा होने तक वह एक क्षेत्रीय नेता के रूप में विख्यात हो गए थे। विद्यार्थी जीवन में उन्होंने छात्र राजनीति में हिस्सा लिया और कई आंदोलन में भाग भी लिया। यही गुण उन्हें आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। और इनके राजनीतिक कैरियर की अगर हम लोग बात करें तो उन्नीस सौ बहत्तर में वह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में शामिल होते हैं। आरएसएस की बात कह रहा हूं। और आप देखते हैं कि बीजेपी का सहायक संगठन है ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। इसकी स्थापना 27 सितंबर 1925 में हुई थी। नागपुर में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। केशव बलराम हेडगेवार इसके फाउंडर थे। हिंदू राष्ट्र और हिंदुत्व की बात करता है ये संगठन।
1975 में वह मॉडल उच्च माध्यमिक विद्यालय के छात्र संघ के अध्यक्ष रहे। 1978 में वह अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एबीवीपी के आयोजन सचिव रहे। और ये सभी संगठन आप देखिए बीजेपी से जुड़े हुए हैं। अगर हम लोग अखिल ए बी बी की पी की बात करें ना, तो कॉलेज के टाइम में आप लोगों ने ये नाम सुना होगा। इसकी स्थापना 9 जुलाई उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का। फिर आप देखेंगे कि आगे 1978 में वह अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के संयुक्त सचिव बन जाते हैं। 1980 में वह अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के महासचिव बन जाते हैं। उन्नीस सौ बयासी में वह अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य बन जाते हैं। उन्नीस सौ चौरासी में वह भारतीय जनता युवा मोर्चा के संयुक्त सचिव बन जाते हैं। उन्नीस सौ पचासी में वह भारतीय जनता युवा मोर्चा के महासचिव बन जाते हैं। फिर उन्नीस सौ अठासी में वह भारतीय जनता युवा मोर्चा के अध्यक्ष बन जाते हैं। तो आप देखिए कि एक एक पद से आगे बढ़ रहे हैं। 1990 में shivraj singh chouhan पहली बार बुधनी बुधनी संसदीय क्षेत्र से विधानसभा का, इनमें राज्य विधानसभा के लिए चुने गए। यानी कि 1990 में ये पहली बार आप देखिए किसके लिए, ये जो बुधनी विधानसभा सीट है ना, वहां से ये चुनाव लड़े थे और विधायक बने थे। आप लोगों को एक और बात बता दूं, विधानसभा की अगर चुनाव की बात करें तो आपकी उम्र अगर आपको लड़ना है तो कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और आप लोगों को एक और बात बता दूं, अगर लोकसभा का चुनाव लड़ना है तब भी आपकी उम्र कम से कम 25 साल, अधिकतम इसमें भी कोई सीमा नहीं रखी गई। लोकसभा और विधानसभा का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। और अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। और एक बात यहां और याद रखना है आपको, ये सब चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 में इसकी स्थापना की बात की गई है। 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। फिर आप देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में वह 10वीं लोकसभा चुनाव में विदिशा विधानसभा क्षेत्र, यानी कि आप देखते हैं कि संसदीय क्षेत्र से विदिशा से चुनाव लड़ते हैं और चुने भी जाते हैं, लोकसभा सदस्य बन जाते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे के दौरान चौहान साहब अखिल भारतीय क्षत्रिय वाहिनी में संयोजक के रूप में काम करते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे तिरानवे से छियानवे में वह श्रम और कल्याण समिति के सदस्य रहे। उन्नीस सौ छियानवे में वो दोबारा बुधनी निर्वाचन क्षेत्र से आप देखते हैं कि चुनाव लड़ते हैं और जीतते भी हैं ग्यारहवीं लोकसभा के लिए। उन्नीस सौ अंठानवे के आम चुनाव में वह अपने निर्वाचन क्षेत्र से फिर से सांसद बनते हैं। फिर आप देखिए उन्नीस सौ निन्यानवे से सन 2000 में तक चौहान कृषि समिति के सदस्य थे। और आप देखिए उन्नीस सौ निन्यानवे से सन 2001 तक वह सार्वजनिक उपक्रम समिति के सदस्य के रूप में काम किया। इन्होंने 2000 सन 2000 से 2003 तक भारतीय जनता युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे हैं।
फिर सन 2000 में आप देखते हैं कि शिवराज चौहान संचार मंत्रालय के परामर्शदात्री समिति के सदस्य रहे। सन 2004 के लोकसभा चुनाव में वह पांचवी बार सांसद चुने गए। नवंबर 2005 में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बनने के बाद उन्होंने अगले साल बुधनी विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से उपचुनाव लड़ा और जीते भी थे। फिर आप देखते हैं कि 2008 में चौहान ने मध्य प्रदेश में भाजपा की जीत का नेतृत्व करते हुए अपनी बुधनी सीट को बरकरार रखा। उसी वर्ष दूसरे कार्यकाल के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली। फिर आप देखिए 2013 में फिर से बुधनी विधानसभा सीट पर जीत दर्ज करते हुए उन्होंने लगातार तीसरी बार राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। फिर आप देखें कि ते कि 23 मार्च सन 2020 को मध्य प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री कमलनाथ के इस्तीफे के बाद एक बार फिर से राज्य की सत्ता शिवराज सिंह चौहान ने संभाली थी और भारतीय जनता पार्टी ने ने चौथी बार मध्य प्रदेश का राज्य का मुख्यमंत्री नियुक्त किया था। और आपको याद होगा कि जब कमलनाथ की सरकार गई थी, सिंधिया के जो गुट के विधायक थे वो और सिंधिया साहब बीजेपी में शामिल हो गए थे। और भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई थी, ये भी याद रखिएगा। इन्हें कई पुरस्कार भी मिल चुके हैं। तो साल 2011 में NDTV Indian of the year award new India के लिए लीडर के लिए मिला था। साल 2016 में सूर्योदय मानवता सेवा सम्मान पुरस्कार मिला। 2022 में चैंपियन ऑफ चेंज पुरस्कार इन्हें दिया गया था। अब आप देखिए इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद भी हैं और स्वाभाविक सी बात रहती है कि आप लोग इस तरह के किसी पद पर रहते हैं तो विवाद जुड़ ही जाते हैं। तो कांग्रेस नेता और वकील रमेश साहू की शिकायत पर भोपाल कोर्ट ने मुख्यमंत्री उनकी पत्नी साधना सिंह के खिलाफ 2007 में डंफर घोटाले में जांच के आदेश दिया था। उन पर आर, उनका आरोप था कि साधना सिंह ने कथित तौर पर दो करोड़ रुपए में चार डंफर्स खरीदे थे और बाद में आप देखिए उन्होंने एक सीमेंट फैक्ट्री को किराए पर दे दिया था और उन पर यह भी आरोप था कि उन्होंने जांच के दौरान एक झूठा आवासीय पता प्रदान किया था और एस आर सिंह के नाम से अपने पति का झूठा नाम रखा था। इसके बाद लोकायुक्त पुलिस ने आईपीसी की धारा 420 के तहत मुख्यमंत्री उनकी पत्नी के खिलाफ भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम के तहत मामला दर्ज करते हुए मामला की जांच भी की थी। हालांकि 2011 में अपर्याप्त साक्ष्य के कारण दोनों को आरोपों से मुक्त कर दिया गया था। 2009 की बात है ये विवाद। इंदौर के एक चिकित्से चिकित्सक एवं सामाजिक कार्यकर्ता डॉक्टर आनंद राय ने मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका दायर की थी और जिसमें उन्होंने व्यापम भर्ती घोटाले पर प्रकाश डाला और उस जनहित याचिका के संदर्भ में शिवराज सिंह चौहान ने एक जांच समिति की स्थापना की थी और जिसने वर्ष 2011 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इसके उपरांत आप देखिए 2013 में आनंद राय ने कहा कि इस घोटाले में कई ऐसे उम्मीदवार हैं जिन्होंने मध्य प्रदेश के चिकित्सक संस्थानों में फर्जी ढंग से प्रवेश किया और काफी चर्चा में भी उस समय आपने देखा होगा रहा था व्यापम घोटाला, जिसके चलते उच्च न्यायालय की देखरेख में विशेष कार्यबल का गठन किया गया। 2015 में सर्वोच्च न्यायालय ने विशेष कार्यबल से केस को केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो सीबीआई को सौंप दिया था। सीबीआई यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की बात हो रही है। एक अप्रैल उन्नीस में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा।
सीबी की सीबीआई की जांच में शिवराज सिंह चौहान का नाम भी सामने आया, परंतु 2017 में सीबीआई द्वारा उन्हें क्लीन चिट दे दी गई थी। हालांकि कुछ सामाजिक कार्यकर्ताओं ने सीबीआई की जांच पर सवाल उठाते हुए कहा, सीबीआई द्वारा शिवराज सिंह चौहान को बचाते हुए सबूतों से छेड़छाड़ की गई है, ये भी आरोप लगा था। एक और विवाद, राज्य के बाहर के लोगों को मध्य प्रदेश में काम ना करने करने देने के विवाद इस पर बयान से शिवराज सिंह चौहान ने क्षेत्रीयवाद की राजनीति का परिचय दिया और जिसके चलते उन्हें कड़ी आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा था। हालांकि बाद में उन्होंने अपने इस बयान को स्पष्ट करते हुए कहा कि मध्य प्रदेश सभी का स्वागत करता है। एक जून 2017 का विवाद है। मध्य प्रदेश में किसानों द्वारा कृषि आधारित अपनी मांगों को लेकर शांतिपूर्ण धरना प्रदर्शन किया जा रहा था। अचानक किसानों द्वारा इस आंदोलन ने हिंसक रूप ले लिया और जिसके चलते पुलिस द्वारा गोलियां चलाई गई, जिसमें पांच किसानों की मौत हो गई थी। हिंसा शांत होने की बजाय और भड़क उठी थी, जिससे नाराज किसानों का प्रदर्शन मंदसौर के अलावा प्रदेश के कई अन्य जिलों तक फैल गया था। और इस आंदोलन को शांत करने के लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने दशहरा मैदान पर 24 घंटे का उपवास रखते हुए लोगों को संबोधित किया और कहा, प्रदेश में सरकार द्वारा किसानों के कल्याण का कार्य किया जा रहा है और सरकार हमेशा किसानों के साथ है। और जिस पर आप देखिए कांग्रेस पार्टी के नेता दिग्विजय सिंह ने ट्वीट करते हुए कहा कि उपवा, उपवास की बजाय बजाय पुलिस को नियंत्रित करें, किसानों पर लगाए गए झूठे मुकदमा वापस लें, किसानों की मांग मंजूर करें, अपनी नौटंकी करना बंद करें। इस शिवराज सिंह चौहान पर किसकी टिप्पणी थी? दिग्विजय सिंह की। ये कांग्रेस के लीडर हैं और पूर्व मुख्यमंत्री भी मध्य प्रदेश के रहे। जनवरी 2018 में शिवराज सिंह चौहान तब विवादों में आए थे जब उन्होंने सरदारपुर रैली के दौरान सार्वजनिक रूप से अपने अंगरक्षक को थप्पड़ जड़ दिया था। क्या कर दिया था? थप्पड़ जड़ दिया था। तो ये कहानी शॉर्ट कहानी थी किसकी? शिवराज सिंह चौहान की। एक शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं। ये मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है, इसमें एक एक करके हम लोग सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में बात कर लेंगे, ठीक है।